हेलो फ्रेंड जैमातादी आज देखिए हम बहुत ही सुन्दर लेडी सॉक्स बनाने जा रहे हैं यह बहुत इजी तरीके से बनाएंगे हम इसको यह देखिए अंगुठे बाली बना रिखिए मैंने तो इसको मैंने इसको इसाइश्र आटो दाली जाएं थे दोनों साइट से ओल्टे एल्टे यह मैंने इस दोनों साइब से सॉ चैक्छाइब लगाएंगे और ये वाला डिजाइन बनाएंगे वाइट वाला तो पूरी सलाई हम दूसरे कलर से बनाएंगे और फिर दो सलाईयों का डिजाइन है फ्रेंट ये जो वाइट वाला हम बनाएंगे ये दो ही सलाईयों का डिजाइन है एक हम उल्टे बनाएंगे और सीधी साइड पे उल्टे ही बनाएंगे जिससे हमारा यह डिजाइन बनेगा यह मैंने छे साथ नंबर पॉँग के लिए बनाया है तभी मैंने यहां पे 25 धारियां बनाई है अगर आप इससे छोटा बनाना चाते हैं तो यहां पे 20 धारियां बना लिजिए और आगे का डिजाइन सेमी बनेगा सिर्फ यहीं पे जो फट्टी हमारी है यह हमारी कम होएगी यहां पे आप 20 बना लिजिएगा मैंने छे साथ नंबर के लिए बनाया तो मैंने 25 बनाई अगर इससे बड़ा बनाना है तो आप इसमें 30 बना लिजिए अब धागा आगे करेंगे देखे ध्यान से यह वाला डि एक दो तीन फिर आगे का एक दो तीन फिर आगे का एक दो तीन दो तीन लास्ट का धागा हम सी दाव नाई गे अब उल्टी स्लाई पे हम दूसरा कलर लगाएंगे और दोनों स्लाई उल्टी उल्टी बनाएंगे इस तरह से इन 17 फंदों को हम उल्टा उल्टा बना देंगे इस तरह से पांच डिजाइन हम इस साइड बनाएंगे और पांच ही डिजाइन हम अंगूठे के बाद में बनाएंगे तो एक डिजाइन हमारा ये बन गया और एक हम ग्रीन का बनाएंगे दो इसलाइएं हम ग्रीन की बनाएंगे और दो ही वाइट की बनाएंगे अब देखिए इस तरह से हमारी एक धारी बन के आ गई इसके बाद फिर हम उल्टी स्लाई पूरी वाइट कलर से बनाएंगे और सीधी साइड पे तीन का तीन फंदे बनाएंगे तो यह बना लिजे आप इतना पांच डिजाइन एक डिजाइन ने देखिए हमारा एक कम्लेट हो गया तो यह देखिए पांच बनाएंगे हमने एक हमारा डिजाइन बन गया फिर एक एक बन गई फिर इस तरह से दो, तीन, चार, पांच एक एक हमने धारी बीच में दे रखिया तो पांच डिजाइन बनाने के बाद फिर दिखाती हूँ मैं आगे अब देखिए फ्रेंट पांच डिजाइन बना लिए मैंने अब यहाँ पे हम पांच धारी बनाएंगे एक हमारी बने चार और बनाएंगे और वाइट कलर हमने यहाँ से काट दिया है जब हम आगे लगाएंगे तो फिर से जोड़ देंगे अब इन ही फंदों को हम पांच धारी बना देंगे यहाँ पे उल्टी उल्टी तो यह मैं बना लेती हूँ फिर आपको अंगूठा बनाना बताती हूँ इसके बाद हम अंगूठा बनाएंगे पांच धारी बना लेते हैं पहले यह देखिए फ्रेंट पांच धारी बना ली मैंने एक, दो, तीन, चार, पांच पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, और यह बारा इस वाली स्लाई पे हमने बन करें अगली पे हम बढ़ाएंगे अब इस वाली स्लाई पे हम इनको बढ़ाएंगे यहां पे हमने कट डाल दिया जिससे हमारे अंगूखे बनने में असानी हो जाएगी तो यह देखिए फ्रेंट अब यहां से हम इस तरह से पलटेंगे अब धागा हमारा इस साइड है तो इसी साइड को में इस तरह से बारा फंदे बढ़ा लेंगे दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ ग्यारा और यह देखिए बारा फंदे हमने बंद करें और बारा ही बढ़ा लीए अब यहां से हम फिर्ट normalized है जो हमने सेम इस साइड बनाये बैसा है सेम इसके आगे हम बना देंगे तो हम यहां पर पहला फंदा भी तुर थ SEG और इस तरा से दोनों साइड से उल्टा-उल्टा बनाते बहल पूंज दहीं है फिर पांच बार बाइट वाला डिजाइन बनाएंगे और पचीश दारियां बाद में बनाएंगे तो इस तरा से सेम बनादेंगे दोनों साइड से उससे फिर इसके बाद फिर मैं आगे बनाना बताती आपको इसके बाद हमने किस तरह से बनाना इसको इतना बना लेजिए आपじゃ अब इस तरह से शहीं बने गा पाक्श धरिया यह पांच देजाइmost 25 ए देखे इस तरह से तो यह बना लिजी आप फिर बाद में बताती हूं आगे अब देखिए फ्रेंट यह 25 धारियां बना ली मैंने अब उल्टी साइड से हम 25 धारियां बनाने के बाद उल्टी साइड से हम इन फंदों को बंद कर देंगे इस तरह से ए बनाया इसको इसके उपर से उतार दिया लास्ट तक बंद कर देंगे हमें फिर लास्ट मैं बताती है यागए क्या करना है हमने अब देखिए फ्रेंड ये बंद कर लिए मैंने और लास्ट में हमारे पास एक फंदा बचिया है अब इसके बाद देखिए हम क्या करेंगे इस तरह से हमें अब फंदे उठाएंगे जो हमारा ये उपर वाला पाट है जो हमारे नीचे हमने अंगुठे के लिए सीफ दिया जिससे उपर वाला और उल्टी साइड से इस तरह से फंदे बनाते जाएंगे और 82 या 84 फंदे उठाएंगे इस तरह से देखिए जो लूप हमें दिखाई दे रही है देखिए इसकी यहां पर स्लाइड डालेंगे और इस तरह से लास तक talkinあ kraja Speaker i didn't Buddhi ya 84 पने उठाएंगे तोई मि उठा लेती हूं इस तरह से सभी पन डे तर सोट दिखाती हूं आगी है लाए देखिए फ्रेंड अश्वामम अदैशे दो ङसे बनाएंगे आने इस तरह से और फिर दो बनाने के बाद आगे दिखाते हूं मैं आगे हमने क्या करना है तो इस तरह से दोनों साइट से आप यह यह उल्टी उल्टी बना लेना फिर दिखाऊंगे आगे अब देखिए फ्रेंट दो स्लाइय बनाने के बाद 20 फंदीं हम इससाइड छोड़ेंगे और बीच के पंदो को हम तीन का एक बना देंगे इस तरह से एक तो तीन और इसके बाद हम पांच धरिया यहां पे बनाएंगे इस तरह से हम इस फंदों को बना देंगे और आगे एक, दो, तीन, चार और पांचवाँ यह हम पहले बना रखें तो इस तरह से इसके बाद हम तीन धारियां और बनाएंगे जो हम घटा रहे हैं, तीन का एक कर रहे हैं यह बारी स्लाई है इसके बाद तीन धारिया और बनाएंगे और फिर में बंद करना बताऊंगे आपको आगे के पन्दों को में हम इस तरह से तीन का एक बस इसी स्लाई में हमने बंद करने हैं बाकि हम फिर जो फंदे हमारे पास बचेंगे उनको हम उल्टा उल्टा बना देंगे इस तरह से और आगे के बीस फंदों को हम बैसे ही बनाएंगे यह हमारी दूसरी धारी बनेगी और इसके बाद तीन धारी यां और बना देंगे हम और फिर उसके बाद बंद करेंगे और सी लेंगे दो तीन चार पंच छे साथ आठ नो दस इस तरह से उल्टा उल्टा बना देंगे सभी फंदों को तो यह मैं बना लेते हूं फिर दिखाती हूं अब देखिए फ्रेंट एक दो तीन चार पांच पांच धारिया बनाने के बाद हम उल्टी साइट से सभी फंदों को बंद कर देंगे देखिए किस तरह से करेंगे एक फंदा बनाया पीछे वाला इसके उपर से उतार दिया यह लास तक हम इसी तरह से बंद कर देंगे सभी फंदों को और फिर मैं सिलना बताती हूं आपको किस तरह से सिलेंगे हमें कि देखिए बंदोना स्टार्ट होगे अब देखिए फ्रेंड सी लेंगे हम इसको तो हमने यह सीधी साइड अंदर के साइड कर दी उल्टी बाहर के साइड और यहां से सिलना स्टार्ट करेंगे और यह जो हमारा कि इतना पीछे तक सिल देंगे हम इसको तो देखिए किस तरह से सिलेंगे इस तरह से यहां से यहां तख जो हमारे वाएट वाले डिजाइन वहां तक सिल लेंगे हम इस तरह से फिर आगे दिखाते हमें कि शैड हमें एक चैसा चाही सिलना own तरब से कि इन यहां दो डी जाइन तक सिल्द यह मैंने और तीन हमने छोड़ दिए थो तो हब एक साइड हम धागा लेके जाएंगे उपर इस तरह से और अब इस तरह से मिलाएंगे और एक साइड से सिलना स्टार्ट करेंगे दूसरी साइड तक अब इसी तरह से मुप पर तक सिल देंगे और इसके बाद फिर एक फ्रैंट सीधा करेंगे हम इसको इस तरह से बहुत ही संदर सॉक्स बनके त्यार हो जती है और यह देखिए एक बार जुरूर ट्राई किजिएगा फ्रैंट तो फ्रैंट आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को थैंक यू